क्या क्या सुधार आपने इनके अंदर करवाया?
इनके अंदर सुधारा इनके सारे तो रिम टायर बैटरी सब कुछ दोबारा रिपेयर होया इनका सारा।
ठीक है। हम्म। तो टोटल खर्च कितना आया?
खर्चा इनके ऊपर दो पर आया डेढ़ लाख के करीब।
और डेढ़ लाख सवा लाख में तो मेरे ख्याल से अच्छी खासी नई रिक्शा आ जाती है।
हाँ एक नई रिक्शा आ जाती है।
दो साल पहले एमपी लैड्स से जीजेयू को मिली इन ई रिक्शाओं पर उठ रहे हैं सवाल। आखिर क्यों है इन ई रिक्शाओं का इतना खस्ता हाल? E Rickshaw में ही है खराबी या फिर चली जा रही है कोई राजनीतिक चाल? और आखिर ज़रूरत होते हुए भी क्यों नहीं किया जा रहा इन ई रिक्शाओं का इस्तेमाल? दूंगी सभी जवाब, चाहे कोई भी हो सवाल, लेकिन उससे पहले मैं Ankita Singh, city big news पर आपका स्वागत करती हूँ। दरअसल हिसार की जीजेयू यूनिवर्सिटी के अंदर इस तरीके की ई रिक्शाएं आज से तकरीबन तकरीबन दो साल पहले दुष्यंत चौटाला के एमपी होने के समय पर उनके एमपी लैड्स के खाते से जीजेयू यूनिवर्सिटी को दी गई थी। लगभग पाँच ई रिक्शाएं प्रशासन के द्वारा यहां पर बताई गई हैं कि उन्हें मिली थी, लेकिन फिर भी तकरीबन दो साल के अंदर ही इन दो ई रिक्शाओं को यहाँ पर यहाँ पर गलने के लिए, जरने के लिए छोड़ दिया गया है और ये रिक्शा आज से नहीं बल्कि बहुत पुराने समय से ही यहाँ पर खड़ी हैं। सवाल ये खड़ा हो जाता है कि ज़रूरत जब जीजेयू प्रशासन को है तो भी इन ई रिक्शाओं का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा रहा है? इन्हें यहाँ पर यूं जरने के लिए क्यों छोड़ दिया गया है? क्या ये दुष्यंत चौटाला के लिए कोई राजनीतिक चाल है या फिर वाकई ही में इन ई रिक्शाओं के अंदर किसी तरीके की गड़बड़ी है? और गड़बड़ी है तो क्यों? क्योंकि ई रिक्शाएँ तो बिल्कुल नहीं है। ये सारे सवाल जहन में उठ कर के आते हैं, तो चलिए इनका जवाब मांगते हैं यहाँ के ट्रांसपोर्ट सुपरवाइज़र से। उनके पास आपको लेकर के चलती हूँ और ये सारे सवाल उनसे ही मैं पूछती हूँ। तो E Rickshaw की खराबी पर सवालों के जवाब लेने के लिए फ़िलहाल मैं पहुंची हूं ट्रांसपोर्ट सुपरवाइज़र सतबीर जी के पास। सर, स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल पर।
हाँ जी।
जी सर, मुझे ये बताइए, पहली बात तो कि एमपी लैड्स के खाते से जीजेयू को कितनी रिक्शाएं दी गई थी?
पाँच। हाँ पाँच है जी।
पांच ही रिक्शाएं दी गई थी। और पांच ई रिक्शाओं में से फ़िलहाल कितनी चल रही हैं?
ये दो चल रही हैं जी।
दो चल रही हैं।
हाँ जी।
और बाकी तीन कहाँ कहाँ खड़ी हैं?
वह तीन गेट के ऊपर खड़ी है जी।
तीन गेट के ऊपर नहीं सर, तीन गेट के ऊपर दो खड़ी हैं।
हाँ दो दो खड़ी है, एक वो गेस्ट हाउस में खड़ी है।
एक गेस्ट हाउस में खड़ी है।
हाँ।
तो वो वहाँ पर खड़ी क्यों है? क्या वहाँ खड़ी करने के लिए उन्हें लाया गया था?
नहीं नहीं, रिपेयर के लिए उनकी फ़ाइल भी भेज रखी है, रिपेयर कराने के लिए।
जी ठीक है।
तो उनको रिपेयर जल्दी से जल्दी कराया जाएगा।
कितने समय पहले आपको ये ई रिक्शाएं मिली थी सर?
इनको तो हो गई जी, क्या तारीख ने मिली थी पता नहीं इसके। हैं?
अंदाजन बता दीजिए।
अंदाज़ा दो दो साल तीन साल हो गए।
अंदाजन दो साल पहले आपको ई रिक्शाएं मिली थी और उसमें से तीन ई रिक्शाएं खराब हो चुकी हैं, कारण क्या है?
हाँ हाँ हाँ। कारण इनमें ये खराब ही आई थी पीछे से।
पीछे से ही खराब आई थी।
खराब आई थी।
क्या- कितनी रिक्शाएं खराब आई थी और कितनी चलती हुई हालत के अंदर अंदर आई?
एक बार तो सभी पांचों चलती हुई आई थी।
ठीक है,
फिर ये चली कोई महीने चली कोई बीस दिन चली उसके बाद में कोई रिक्शा कौन चली।
ठीक है।
फिर ये दोबारा रिपेयर कराई है हमने।
ना चलने का कारण क्या है? क्या रिक्शाओं की क्वालिटी खराब थी या या फिर यहाँ पर शरारती तत्वों की वजह से रिक्शा की क्वालिटी खराब थी?
रिक्शा की क्वालिटी खराब थी। हाँ हाँ।
ठीक है, तो आप बोल रहे हैं कि सारी खराब हो गई थी, उसके बाद दो रिपेयर करवाई गई हैं, क्या वो दो रिक्शाएं यही हैं?
हाँ। यही है दोनों ये चल रही।
चलिए ठीक है, क्या क्या सुधार आपने इनके अंदर करवाया?
इनके अंदर सुधारा इनके सारे तो रिम टायर बैटरी सब कुछ दोबारा रिपेयर है इनका सारा।
ठीक है, हम्म, तो टोटल खर्च कितना आया?
खर्चा इनके ऊपर दो ऊपर आया डेढ़ लाख के करीब।
और डेढ़ लाख सवा लाख में तो मेरे ख्याल से अच्छी खासी नई रिक्शा आ जाती है।
हाँ एक नई रिक्शा आ जाती है।
जी, तो क्या आपने इस चीज़ की शिकायत प्रशासन को भेजी या आगे जहाँ से ये रिक्शाएं खरीदी गई थी उस कंपनी को आप लोगों ने कंप्लेंट की कि आपकी रिक्शा आते ही खराब हो गई हैं?
हाँ हाँ बताया था।
तो उनका क्या जवाब था फिर?
उन्होंने बताया कि पच्चीस हज़ार रुपये बकाया रह रहे हैं पच्चीस हज़ार रुपया भेजो पच्चीस हज़ार रुपये हम कहाँ से भेजें?
जी, मतलब सवाल अब आरोप ये लगा रहे हैं कि एमपी लैड्स के अंदर से जो चीज़ आनी आई है उसमें भी पच्चीस हज़ार का बकाया कंपनी आपसे मांग रही है।
हाँ मांग रही थी।
जी, तो उसके बाद आप लोगों की तरफ से क्या?
हाँ मैं उसके पास फ़ोन किया उसके बाद में फ़ोन हम बंद कर दिया।
जी
तो पच्चीस हज़ार रुपये हम कहाँ से भरें? जो कोई खरीदी है वो भरो।
बिल्कुल, तो एमपी लैड्स के खाते में से आई चीज़ों के ऊपर भी ये आरोप लगा रहे हैं कि क्वालिटी जो है फिलहाल इन्हीं रिक्शाओं की खराब दी गई दी गई थी। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला के द्वारा जब वो हिसार के एमपी थे और उसके बाद दो रिक्शाओं पर, ई रिक्शाओं पर जो है लगभग डेढ़ लाख का खर्च यहाँ पर जीजेयू यूनिवर्सिटी के द्वारा किया गया है। तो फिलहाल खराब क्वालिटी और बकाया पैसे जो है अभी भी कंपनी के बचे हुए हैं, ऐसा आरोप यहाँ जीजेयू के ट्रांसपोर्ट सुपरवाइज़र सतबीर जी के द्वारा लगाए जा रहे हैं। वापस चलिए आपको ग्राउंड में लेकर के चलती हूँ उन खराब रिक्शाओं के पास। तो ये थे ट्रांसपोर्ट सुपरवाइज़र सतबीर जी, जिनका कहना है कि दरअसल ये E Rickshaw वो चलाना चाहते हैं मगर मजबूरी में चला नहीं सकते क्योंकि ई रिक्शाओं की क्वालिटी जो है बहुत ज़्यादा ख़राब है। इन्हें ठीक करवाने का खर्च नई E Rickshaw खरीदने से भी कहीं ना कहीं ज़्यादा है, इसलिए नई E Rickshaw खरीदने की प्लानिंग जो है फ़िलहाल जीजेयू के अंदर चल रही है और इन ई रिक्शाओं को फ़िलहाल यहाँ पर ख़राब होने के लिए ही छोड़ दिया गया है। तो सवाल एक ही है कि आखिरकार इतनी घटिया क्वालिटी जो है क्यों यूज़ की गई एमपी लैड्स के खाते से मिली चीज़ों के अंदर? बड़ा सवाल है, जवाब ज़रूर प्रशासन को देना चाहिए। खैर, ये मेरी वीडियो यहीं तक, आगे भी रिपोर्ट्स ऐसे ही लेकर के आते रहूँगी, तीखे सवाल पूछती रहूँगी। बस जवाबों के लिए आप बने रहिए मेरे साथ और शेयर करते रहिए मेरे वीडियोस को। और हाँ, लाइक और सब्सक्राइब मत करना भूलिएगा हमारे चैनल City Big News को।